कि अब्रिवन भादत्प्र दोस्तों आज की चल्जा का चीसा है और पॉस्टल मैंवल बॉलिंग शह के बारे माजंब करेंगे और इसके बारे माजंब करेंगे यह इन फोस्टल मैंनुल बॉलिंग शह का जो पार टीन है पार्ट तीन है, यह postman और P.A. दोनों के slavis में है, तो आज की जो class है, M.T.S. exam बालों के देट हैं, postman और P.A. की जो तयारी कर रहे हैं, उनके आज की class है, तो सबसे पहले जानेंगे head postman के बारे में, पर हेड पोस्टमेंग से संबंधित जो रूल से वो पोस्टल मेनुल बॉलिंट चेक का जो पार्ट तीन है उसका जो करते हैं यहां जो पैसे लेने का कान या इंको पैसे देने का रेका जो भी जयर्ली एड पोस्ट में ही करते हैं यह कैसे करते हैं ये क्या होता इसके बारे साफसे तक करते हैं यह यूस है कि ने फान फेसी के आफ ऑपस में है आफ इस ओफस में है ब इस नहीं दी Imma reports ители दवी दमा करते By आपका एकसेज मस्होदा एक्सेज धाता है तो आपको तो अपने बेंक अकाउंट अपने से मतलब पोस्ट ओपस का जो बेंक अकाउंट है उसमें जमाजी करबाना है और अगर पैसे की आपको ज़रूरत है और पैसे कि जलते हैं कि ये तो बात है कब जब आप लोग बेंक से लेंडेन कर रहे हैं। मानके चलते हैं कि आपको किसी ऐसो के लिए पैसा जिन देना है। ऐसो से मतलब चाहे तो को सवपिस हो या कोई टाउन सवपिस हो। अगर इस ओफिस को किसी पैसे के जरूत है तो ट्रेजरी से पैसा जाएगा। या यहाँ पर एक्सिस केस है तो यह कैस है ट्रेजरी में जम्मा होगा। तो इस केस का जो लेंडेन है वो सामाने पर EdPoistman के द्वारा करवाया जाता है। या इसके लिए कैस Overseer उपिस होते हैं कई जगे पर कई देगापर, इनके लिए, कैसवर से लेकिन, हैड पोश्ट मैंन को लिए गाम, दिया जा सकता है, तो इनका क्या काम है, कि वहाँ से पैसा लेना और देना, कहां से ट्रैजरी, सट्रैजरी, बैंक या टाउन सा लोकिस से, अगर ज़रूर पड़ती है तो head postman को अगर कोई postman temporary route से absent है temporary का मतलब है कि 2-4 दिनों के लिए कोई absent हो गया या कोई 1-8 दिन के लिए कोई absent है या 4-6 दिनों के लिए कोई absent है तो postman की shortage होने पर head postman को postman के काम पर भी लगवाएगा सकता है दूसरा यह है कि अगर postman duty पर है कोई और यह कोई ऐसा article लेकर आता है कि वो unclaimed है या refuse है या refuse है या refuse है या पोस्टमेंड डिलेवरी करने गया दांस वित्रार करने गया वहाँ से कोई इन दो रिमार्क का अन्क्लेंड या refuse के रिमार्क से कोई आर्टिकल पोस्टोपिस मागे वापिस करते है तो इन आर्टिकल को एक वार head postman को दिया जाता है कि आप इनकी डिलेवरी करते आओ आप इनका वित्रार करवा कर आओ तो यह काम भी किसका है यह काम भी head postman का है कि अगर कोई पोस्टमेंड डाग लेके जाता है और अन्क्लेंड या refuse रिमार्क से प्याजिकल लटाता है तो उनको वापस दिलेवरी को देने के लिए या उनका वित्रण करने के लिए या उसकी परिके से कहें तो 100% जाज करने के लिए head postman को भेजा जा सकता है तो head postman के अभी तक आप लोगोंने क्या क्या काम देखे पहला काम आप लोगोंने head postman का क्या देखा कि ये ट्रेजरी से सब ट्रेजरी से या बेंक से या किसी ऐसो या टी ऐसो से मनी का काम जैसे का जो काम है मनी संबंदी का रहें जैसे वहां से लाना या वहां से वहां को ले जाना जैनले कि आदन प्रदांग का काम करते हैं दूसरा ये क्या काम करते हैं दूसरा इंका काम है कि टेंपरी रूप से अगर कोश्टमेंट एबसेंट है टेंपरी पोश्टमेंट के इस्तान पर टेम्टरी एपसेंट पोश्टमेंट के इस्तान पर कारवी कर सकते हैं, कारवी कर सकते हैं, तीसरा काम इनका क्या है, कि अगर किसी पोश्टमेंट ने अनक्लेंड या रिफूज रिमार्क से कोई आर्टिकल वापिस किया है, तो उस बापिस किये गए आर्टिकल को फिर से डिलेवरी के लिए ले जाने का जो काम है जो भी कौन करते हैं वो भी काम है पोस्टमेंट का ही है तो इनके अलावा और क्या काम है इनके अलावा एक काम और भी है कि मानके चलते हैं तो इस पोस्टमेंट ढाक लेकर के बीट में गया, लो पोष्ट में धाक ले करके किसी meet में जाता है, और उसके पासाइ, meet में जाता है, और उसके पास money orders है, या कोई DPT article है, या कोई COD article है, और यह ज्यादा amount के हैं, या किसी को आजकल जो चल रहा है iPhone से withdrawal करना हो, या किसी को जमा करना तो वो उस postman की limit से ज्यादा का transaction है तो उस case में head postman को उनके साथ नहीं भी रेविया जा सकता है और ये कब तक उनके साथ हम बीट में रहेंगे तब तक एक postman की जो case limit रखनी की जो चुमता है वो मिल जाए या उससे कम हो जाए जैसे मानके चलते हैं कि postman की limit है वो है transaction करने की 40,000 रुपए है transaction आपका हो गया 50,000 रुपए का आप लोगों के पास नगदी है 50,000 की तो उस postman के साथ में एक head postman भी है मानके चलते हैं किसी ने 20,000 रुपए का बिड़ उपन लिया तो अब कैस लिमिट कितनी होगी उस postman के पास ना कैस किपता रगा 50,000 रुपए है तो जैसे ही कैस 50,000 हुआ है head postman भापिस कहां के आ जाएगा वापिस अपनी office आ जाएगा या मानके चलते हैं कि COD articles के COD articles है या money order मानके चलते है money order का लेके चलते हैं case money order deliver करने के लिए 50,000 रुपए उपिस से लेकर जाता है postman और साथ में जाता है उसके में head postman money order delivered होते गए पैसा उनकों लोग देते गए पैसा जैसा जैसे ही इनकी limit postman की limit 40,000 है आनके चलते हैं जैसे postman के पास 37,000 रुपए बाप जहने जाते हैं तो head postman अपने office में आ जाएंगे जब तब इनकी limit है जैसे money order है, बीटी इटी है studio article है, आई-टी इसे transaction संबन विकार है इसके लिए अगर cash limit जादा हो जाती है तो सुरक्षा की दर्ष्टी से postman के साथ में head postman गेंजे जा सकते है और क्या काम है head postman का छोटी मोटी जो minor inquiries है minor जैसे complaints है, किसी की अल्की तुल्की जो complaints है, छोटी मोटी जो complaints है या किसी EMO का सही payment हुआ है, इसको verify करने का जो काम है यह भी head postman का है या यह समझें के जो letter box जो postman होलते है उनके काम की जाच करनी है तो इस कारे की जाच के लिए भी इस काम की जाच के लिए भी head postman को लगाया जा सकता है निकि head postman को छोटी मोटी complaints को schedule करने के लिए PMO का बित्वर सही हो रहा है के नहीं हो रहा है उसकी verification के लिए letter box attendant अपना काम सही कर रहे है के नहीं कर रहे हैं पोस्ट में जो बीट में जा रहे है हो सही काम कर रहे के नहीं कर रहे है इनकी जाच का काम भी किन को दिया जा सकता है head postman को दिया जा सकता है और साथ के साथ में teaching offices में NDC है Northern Delivery Centers है Northern Delivery Centers है वहाँ पर उनकी सेवाई दी जा सकते हैं तो इस तरीके से हम लोग शुरुगात करेंगे बॉलिब शेट की नेक्ष्ट क्लास हम लोग अलग अलग टोपिक्स को कवर करेंगे और फिलाल इस वीडियो को करता हूँ यह है और इस वीडियो का दम्यवास